हल्लो एविर्वाइन कैसा तुम सब लोगों तो आज करने वाले लिविंग वाइड ठीक है ताइम हो ए सुबह के साड़े छे ठीक है साड़े चे के असका सबाचे हो चुके है एड हम पढ़ने वाले है लिविंग वाइड तो भी क्या है कि मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि इसक पूरा वो पूशन समझाने दीजिए उसके बाद जब मैं वीडियो में ब्रेक लूँगा देन आप क्या करना बॉस करके इस पूरे पूशन को नूट कर लेना या फिर डारेक्ट पीडिएफ टाउनूट कर लेना ओके लिविंग वर्ड अब लिविंग वर्ड से हम क्या सम अब तक अगर मैं तुमसे पूचूं के लिविंग के क्या क्या फीचर होते हैं तो तुमके मुझे क्या बताओगे के लिविंग जो है वो सांस ले सकते हैं लिको ले सकते हैं जो लिविंग है वो रिप्रडूस कर सकते हैं बिल्कु कर सकते हैं एक मैंने बहुत इम्पॉट सकती है यह वी अच्छा पॉइट है चिक है विकाप को डिजीज लग सकती है बट क्या कुछ ऐसे फीचर पुछ ऐसे फैक्टर्स एक्जिस्ट करते हैं जो कि मुझा इंड ऑन नोनलिंग में फर्क बता सकते हैं जैस करते हैं, दो टाइप के factors होते हैं, defining features and characteristic features, आपके सामने हैं, defining features जो होते हैं, they are compulsory features, example समझो, आप school गए, ठीक है, आप school गए तो uniform पहन के जाओगे, शेरवानी तो पहन के जाओगे न, तो आप जब school जाते हो, तो हमेशा अपनी uniform पहन के जाते हो, आप पोजो आपनी uniform प obviously है, मालो के, मैं कहा रहा हूँ के कोई M.G.N. का बच्चा है, ठीक है, कोई M.G.N. का बच्चा है, तो मैं क्या बूलूँगा, की इसने M.G.N. की uniform पहनी होई है, इसलिए मुझे पता लग गगा के, ये M.G.N. का बच्चा है, ठीक है, कोई किसी X.School का बच्चा है, तो मैं वो compulsion है कि आपको uniform ही पहननी पड़ेगी, ठीक है, तो वो आपका एक defining feature हो गया, ऐसे defining feature में compulsion आती है, तो आती ही क्या है, compulsion यह आती है कि यह features, सिरफ और सिरफ non living में ही, sorry, living में ही present होंगे, सर, आप तो पूरा topic यह टा कर रहे हो, यह सभी features जो है, यह पूरा का पूरा living में ही present होंगे, non living में यह आपको नहीं देखने को मिलेंगे, second पे आते हैं हमारे characteristic feature, यह जो characteristic features होते हैं, यह आपके living and non living, दोनों में देखने को मिल जाते हैं, चिक है, बाकि इस scenario सो तोड़ा यह जो most important है, NCRT से, सबसे पहला है is metabolism, second is cellular organization and third one is consciousness, metabolism, वैसे इस भी features को नहीं है, हम आगी तोड़ा detail में बढ़ेंगे, ठीक है, metabolism बगारा हो अलग-अलग करके बढ़ेंगे, अभी कले सिरफ इसना समझो, कि metabolism होता है, आपकी body के अंदर जितनी भी cell reactions हो रही है नोंका sum total, that's it वो एक green tea की add में आये, बोलते नहीं है, वो dash green tea, आदर डालो, metabolism बढ़ा है, body fat गटा है, ठीक है, तो metabolism का मतलब cell reaction, जब हम green tea पीते हैं, तो वो क्या जीज हो रही है, हमारी cell की reaction बढ़ते है, cell reaction का sum total बढ़ रहा है, जिसके वो दावा करते हैं, कि इनसान इसको पीके and exercise करके हो जाएगा, ठीक है, तो मैं भी आपको इस example से याद रहेगा, second is cellular organization, अब cellular organization क्या है, cellular organization होगी आपकी, कि हम एक cell से शुरू होके, इतना बड़ा complex organism बन गया है न, कभी सोच चाहिए, एक zygote से हमारी शुरू आत होई थी, एक zygote से शुरू होके, हम क्या organism बन गया है अपोर तो यह हमारी cellular organization ही तो है, हमारी body में different organ के अंदर different cells है, different tissues है, ठीक है, heart के अंदर different cells काम करते है, lungs के अंदर different cells काम करते है, ठीक है, muscle cells अलग है, ठीक है, उसके बाद हमारे brain cells अलग है, तो यह क्या है, यह सब हमारी variety है, यानि कि यह हमारा पूरा cellular organization है, तो यह चीज भे हमको सिरफ living में देखने को मिलेगी, non-living में यह चीज नहीं देखने को मिलती ठीक है, cellular organization का मत्तब, कि simply, जिस चीज के पास cell है, वो living है ठीक है, यह चीज आप अपनी 8th unit, जो आपका 8th chapter है, that is cell, the unit of life, उसमें भी आप यह चीज पढ़ोगे ठीक है, कि जिस चीज के पास cell है, हम सिरफ उसी चीज को consider करते हैं, that is living 3rd is consciousness, अब कुछ सब्जो, कि अगर scenario imagine करते हैं, ठीक है, एक scenario मैं बनाता हूँ आप बैठे हो, ठीक है, आपने कर दिया कोई कांट, ठीक है, आपने कोई कांट कर दिया, अब आपकी ममी आ रहे हैं, आपको थपड माने, जब थपड को देखोगे तो पहला reaction क्या होगा, थपड को देखके पहला reaction होगा, जब ममी ने ऐसे किया, तो आपकी आँखे ऐसे हो अगेंस्ट या रिस्पेक्ट में रिस्पॉंड किया, ठीक है, हाथ आगे गर लिया, तो वो चीज क्या दर्शाक्ति है, आपकी कॉंशियसनेस, यह मेरे आज पास यह क्या मेरे टेबल है, यह ड्रेसिंग टेबल है, यह इसको मारा, इसने कुछ रीक्ट नहीं किया, क्या यह दूनो आ नहीं यह है, मैं रियक्ट नहीं किया, ठीक है, बट वहीं अगर मैं किसी चोटे से बच्चे को, यह मैं शोट हो करना में डेटा है। का बटके कॉंशियसनेसस का क्या मतलब होता है, property of responding towards any environmental stimulus ठीक है? किसी भी environmental stimulus के against या उसके with respect to respond करना तो ये क्या है आपके? तीनो के तीनो defining feature होगे अब हम characteristic features प्राफते हैं characteristic feature आपको living and non-living दोनों में देखने को मिलेंगे तो इसमें पहला आपको क्या देखने को मिलेगा? पहला आपको देखने को मिलेगा growth अब growth का case समझो क्या non-living चीज़े grow करते हैं? सब मेरे पास ये dressing table पढ़ा है यहाँ पर मेरा table है ये सब चीज़े तो नहीं grow करती ये क्या living है? क्या non-living है? ये तो non-living है? ये तो grow नहीं करती ये फिर आपने इसको इसमें जो लिखा? सोचने वाली बात है देखो हर living चीज़ तो grow करती है ये तो हमको पता है ठीक है? non-living चीज़ें भी grow करती है बट external factors के थूँ जैसे anxiety का एक बहुत ही प्यारा example है mountains पहाड सर्थी के time पे जो पहाड होते है उनके उनपर बरफ का accumulation होना शुरू हो जाता है होता है कि नहीं? बरफ का accumulation जब होगा तो मारलो पहले पहाड का level था इतना जब बरफ आगी तो पहाड का level होगा इतना तो क्या वो increase नहीं होगा उसके height में? होगा ना ग्रोथ का असल मतलब होता है या तो increase in mass होगा या तो increase in number होगा तो यहाँ पर जब बहाड है पहाड के उपर आपकी बरफ की एक layer accumulate हो गई तो क्या उसका mass increase नहीं होगा? mass भी increase हो और उसकी थोड़ी सी height भी increase होगा तो यह आपके क्या होती है? यह भी तो growth ही भी फिर तो non living चीजें भी growth दिखाती है बट यह external growth होती है कुछ external factors के बदेशे जैसे दूसरे example पकड़ो sand dunes का तो रेकिस्तान गयो तो भी Dubai वाला भी भी ही टेक है? तो क्या है? कि जब Dubai जाते है तो वहाँ पर क्या है? राजिस्तान पर चल जाओ, रेकिस्तान गयरा भी अले इरिया पर चल जाओ वहाँ पर क्या होगा? बड़े बड़े sand dunes आपको देखने हों मिलेंगे मिट्टी के पहाँड तो वह कैसे बनते हैं? हवा आती है बहुत तेस किसी एक sand dunes से मिट्टी को जाकर दूसरे पर रख देती है ऐसे करके पूरे रेकिस्तान में ये मिट्टी का सरकर चलता रहता है तो अब एक चीज़ कोद सोचना क्या ये मिट्टी उसके उपर जाके किसी दूसरे sand dunes मालों ये A sand dunes था और ये B था A से मिट्टी निकलके B के उपर accumulate होगे तो B का size increase हो गया यानि कि B जो है वो grow कर गया मज़े की बात हम आगे पढ़ेंगे जब मैं growth को detail में बताऊंगा तो कि growth भी दो तरीके क्यों होती है एक reversible वाली है के reversible वाली extrinsic and intrinsic ठीक है वो हम तक पढ़ेंगे जब मैं आगे-ागे क्यों होंगा तो growth हो गया sir reproduction को क्यों रखा reproduction तो possibly नहीं है non living में living में तो मान नहीं कर reproduction हो सकती है non living में reproduction कब सुने लग गई non living में reproduction नहीं होती बात सरी है अगर मैं दो table को आपस में छोड़ दूँगा ठीक है तो वो reproduce करके मुझे एक कुर्सी नहीं देंगे ठीक है तो यह चीज रिप्रड्यूस नहीं करती non living चीज़ें reproduce नहीं करती तो मैंने इसको यहां क्यों लिखा क्योंकि यह एक exception है मैं बोल रहा हूँ कि सभी जो चीज़ें सभी लिविंग चीज़ें जो प्रॉपटी शो कर रही होंगी वो मैं defining में लिखूँगा काईदय से तो आना तो यह भी चाहिए था अगर आपको मेरी अगली बात नहीं पता तो reproduction सभी living organisms नहीं कर सकते इसकी दो तिने example जो NCRTs है that are mules सबसे पहले if I am not wrong mules को जो है Hindi में खचर गयते है mules को Hindi में खचर गयते है तो क्या है कि कभी भी notice करना जब आप किसी पहाड़ी area पजाते है जहाँ पर पूरी चढ़ाई होती है वहाँ पर घोड़े नहीं होते क्योंकि mules जो है वह sterile होते है एक घोड़े का एक horse का इन दोनों का matting करवाई जाते है इनकी breeding करवाई जाते है उससे हमको क्या result मिलता है एक mule मिलता है M-U-L-E ठीक है mule मिलते है तो अब क्या हो रहा है कि यह जो mules होते है यह sexually sterile होते है यह reproduce नहीं कर सकते है ठीक है यह बच्चे नहीं पैदा कर सकते है तो इसका advantage इनके owners को मिलता है ठीक है ताकि इंचे सारी जिंदेगी गदा मश्दूरी करवा सकते है ठीक है इस तो बहुत बलत चीज़ है यार अगर आप सोचते हो कि आपने एक टेकनीक के बारे में सुना होगा आई-वी-एफ ठीक है आपने पड़ा होगा 8th class में तो आई-वी-एफ के बारे में जब आप सुनते हो तो आपके दिमाह में सबसे पहले क्या रता है कि यह couple जो है यह human couple जो है यह खुद baby मतलब bear नहीं कर सकते इनको externally fertilization करवाने की ज़रूरत है तब खुद सोचो क्या यह couple जो है यह sterile couple नहीं हुए बिल्कुल हुए ठीक है क्योंकि यह खुद reproduce नहीं कर सकते that's why they are sterile human couple तीसरा worker bee अच्छा worker bee ना best example है तीसरा जो point आता है worker bee का याता है sterile वाले portion में worker bee जो होते है वो भी sterile होते है वो भी reproduce नहीं कर सकते worker bee का काम होता है सिरफ nine to five job करो और मर जाओ एक दिन ठीक है तो यह जो है यह तीनो ही reproduce नहीं कर सकते है मैंने किसकी किसकी बात की mules, sterile human beings and worker bee ठीक है तो यह बात ठहरी मेरे reproduction की segment 1 हमारा clear हो गया segment 2 पर आते है अब मैंने क्या बोला इन सबको हम एक एकल की detail में पढ़ेंगे तो मैं सबसे पहले characteristic features को शुरू करूँगा सबसे पहला मेरा characteristic feature क्या था growth तो growth देखो अब growth ना पहला point जिसका यह है अगर की characteristic feature है ठीक है मतलब living and non living दोनों में देखने को मिलेंगे अब growth होती है अब यह दो तरीके की पहला extrinsic दूसरा intrinsic ठीक है extrinsic में word आ रहा है ext ext को आप relate कर सकतो external से ठीक है यह जो ext आ रहा है इसको आप relate कर सकतो किससे external से जबकि दूसरा जो internal है उसमें यह int इसको आप relate कर सकते हो internal से मतलब कि extrinsic मतलब external growth होगी बाहर से growth होगी and intrinsic मतलब internally grow करेंगे humans कौन से वाली growth शो करते है external humans show करते है यह वाली ठीक है तो ध्यान से मेरे बात समझता जो आपकि extrinsic growth होती है न उसका सबसे main point क्या है कि यह एक type की reversible growth होती है जो मैंना भी आपको पहाड की example दी थी न पहाड की, sand dunes की यह example मेरी किस की थी यह example थी मेरी extrinsic growth की ठीक है तो यह extrinsic growth की जो मेरी example थी वह क्या थी पहाड हो गया ठीक है पहाड के उपर snook है accumulation हो गया mountain के उपर यह sand dunes हो गया तो reversible कैसे देखो खुझ सोचो ठंड का मौसम है पहाड की height मालो original height इतनी थी बरफ आई तो इतनी हो गई क्या जब गर्मी आएगी तो यही बरफ पिगलेगी नहीं क्या glaciers पिगल देनी है सोचो खुझ सोचके बताओ यह बरफ क्या होगी पिगल जाएगी यह पिगलने के बाद क्या होगा वापश से original level पर तो आगई पहले बढ़ी पहले बढ़ गई फिर गट गई तो यह क्या वो इसका reverse gear लग गया मतलब कि यह reversible growth है जब कि जो intrinsic growth होती है आनि कि हमारे अदर जो growth होती है वो कैसी होती है जिसमें human height की example मानता हूँ ठीक है internal growth का मतलब होता है कि कुछ internally factors जो होंगे वो growth को वलब represent करेंगे जैसे आपने एक hormone सुना होगा पढ़ा नहीं होगा भी सुना होगा HGH human growth hormone pituitry glandus को से grief करता है तो human growth hormone जो होता है आपने सुना होगा जिनकी height जो है कम रहते हैं उनको का जाते है कि आपका HGH का level, secretion का level बढ़ाने के लिए diet अच्छी लो तो जब human growth hormone बढ़ता है तब इंसान की human की height बढ़ती है तो यह हमारी body के अंदर यह factor चल रहा है HGH जो hormone है human growth hormone यह हमारी body के अंदर चल रहा है pituitry से release होता है तो body के अंदर है यह factor रहा है तो internal factors से होने वाली growth is your what? Intrinsic growth clear है भई यह intrinsic growth आ गए extrinsic growth के बाद next हम क्या करें कि यह irreversible होती है obviously है सबसे बड़ी example है तो तुमको exam तक relate कर सकते है जब कम उमर में gym जाने की बात करते तो बम्मियों का सबसे पहला reaction क्या होता है बम्मियों का सबसे पहला reaction होता है कि gym अभी नहीं जाना हाइट रुख जाएगी ठीक है पर फिर वो 18-19 के बाद क्यों नहीं रोखते है या 21 साल के यह बाद gym जाने से क्यों नहीं रोखते है क्योंकि तब तक इतनी हाइट बढ़नी होती है बढ़ जाती है ठीक है पुराने टाइम से भी आईसी आपकी exercise करो क्योंकि उसमें आपकी spine जो है वो जादा engage हो जाती है ठीक है उस case में आपकी spine जो है प्रेस होती है उस पर pressure आता है additional pressure फाल्तों का जिसकी वज़से chances कम हो जाते है आपकी height increase होने के ऐज़र नहीं कि height रूख की जाती है नहीं chances थोड़ी से कम हो जाते है reversible growth होगी ठीक है irreversible यानिके मेरी एक बार अगर मानलो height 58 हो गई तो मेरी height 58 से नीचे नहीं जा सकती है मेरी height अगर एक बार 6 foot हो गई 6 foot से नीचे नहीं जा सकती ठीक है reproduction second characteristic feature reproduction के बार में पढ़ेंगे अब reproduction क्या है हम बहुत चोटी classes से पढ़ते आ रहे हैं बहुत चोटी classes से लाइक 7-8 से हम पढ़ते आ रहे हैं reproduction के बार में क्या होता है offsprings को जनम देना of their own species अपनी species के offsprings को जनम देना इंसान का बच्चा गधे को जनम नहीं दे सकता ठीक है तो क्या होगा यह दो तरीके के होती है obviously सबको सबको बता है क्या आप में पकड़ा रहा है asexual, sexual ठीक है यह दो तरीके के आपकी reproduction होती है asexual जिसमें single parent involved होता है sexual जिसमें due parent की requirement रहती है okay अब asexual क्या है asexual का ध्यान से समझना है asexual simply आपका जो process होता उसमें आप क्या गरते हो offsprings जो आते है वो एगदम clones जैसे होते है clone का मतलब संझो ऐसे मालो कि मैं हूँ सुखदेव तुमारे सामने खड़ा हूँ ऐसा ही एक शुखदेव तुम मेरे सामने मेरे जैसा ही that is my clone जिस तरीके से मैं बोलता हूँ वो उस तरीके से बोलेगा जिस तरीके से मैं ऐसे बालो में आध फिर हो वो भे करेगा ठीक है तो वो क्या होगा मेरा clone होगा तो ऐसे ही यहाँ पर जो आपके offspring होते हैं वो काफ़ी जादा identical होते हैं याने के clones होते हैं ठीक है? clones C-L-O-N-E-S clones होते हैं ठीक है? जबकि अगर मैं sexual की बात करूँ तो sexual reproduction में variations आती है differences आती है जैसे तेखो ऐसे sexual का तो क्या था? जैसे अमीबा पहला वाला cell दिख रहा था डिवीजिन के बाद वैसे ही उसके दु सेल्स दिखेंगे है न? जी अमीबा पहला था वैसे उसके बात के दु सेल दिखेंगे Amoeba कैसे debate कर रहा Amoeba ऐसी तो गठता है तो जैसे यह होगा वैसे इतं है उदिनितिकल यह होगा पड़ क्या हम हम में सह कहसे ह arri afinमे ως फैक बता ह। है तो ज़ीए कंप स्घालत यह निया च Вас Episode ममीश सह इंजा कर क्षपा टो यह फिर मोमीश स्पाइच टीक दो हो गe तो क्या सिस हो रही है कि हमारे अंदर विरियेस्ई आजाती है मेरे पापा की जो शकल है। कहते है कि.. मेरे पापा छोटे होते थे.. तब उनकी शकल मेरे जैसे दिखे तेखे हूल तो.. मैं लगेम जैनुटमर भात होगी न.. ठीक है? बट अभी ऐसा तो नहीं है.. कि मैं अब मिले पापा का.... बिलकुल हवं शकल ही है.. ठीक है नहीं है ऐसा दूसरा क्या आता है कि Asexual Reproduction काफी simple है and easy है कियों क्योंकि single parent का involvement है Sexual Reproduction काफी slow and complex process है इसको ना इस तरीके समझो कि slow and complex का क्या मतलब है कि जब हम Sexual Reproduction के सबसे पहले चीज तो human beings के example लेते हैं मुझे दो parents का requirement रहता है ठीक है दो parents का requirement रहता है तो मालो कि जब coitus के बाद ठीक है coitus होता है वो sexual interpose होता है तो coitus के बाद के जो stages आते हैं जो आप पूरा इस साल पढ़ोगे ठीक है cell division में भी पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि 4-4 phases लगते हैं ठीक है एक division की 4-4-8 phases लगते हैं तो उसके बाद जाकर आपके cell जो है वो divide करते है genetic material का क्या होता है crossover होता है ठीक है तो उस साब से फिर आपके features decide के जाते हैं ठीक है उस साब से आपके features decide के जाते हैं आपके कुछ feature आपके papa से मिल रहे होंगे कुछ feature आपके मनमा से मिल रहे होंगे कुछ feature आपके sibling से मिल रहे होंगे क्योंकि at the end वो भी आपके parents का ही product है ठीक है तो क्या हो रहा है कि आपके दूनों parents का genetic material एक point पे crossover करता है ठीक है crossover करता है जो चीज़ आप आगे cell division में आपको में पढ़ाऊंगा अभी कलिए बस इतना समझो कि यह process that's why काफी जाता slow है and complex भी okay next आजो asexual reproduction की चार types पे binary fusion, birding, fragmentation and true regeneration 10th class में भी recently तुम्ही जीज़ पढ़के आएगा binary vision कौन करता है amoeba भी हाँ बनाया था amoeba करता है ठीक है binary vision का मतलब के मेरा एक amoeba है यह टूटके दो daughter cells में बटेगा इसे करते करते बढ़ता जाएगा ठीक है उसके बड़िंग बड़िंग का best example है yeast ठीक है बटूरे में डलता है तो जहां से मेरी एक बात समझता बड़िंग जो होता है yeast क्या होता है yeast को मैंने यहां बना दिया ठीक है अब यह जो yeast है यह क्या करेगा आपने ऊपर एक छोटा सा बड प्रोजेक्ट करेगा and then maturant पर इसको छोड़ देगा तो यह आगे budding मतलब बड़ बड़ने का प्रोसस्स ठीक है ऐसे आपको जो हायर्टर होता है वो भी यही से मदूण करता है next is fragmentation fragmentation को समझो जो आपकी filamentous fungi और filamentous L की होती ही वो fragmentation को शो करती है कहां बनाओ, कहां बनाओ, यहां बनाओ दें, ठीक है? यहां बनाओ दें Just a minute ऐसा ही कुछ डाग्राम अब बच्पन में बनाते थे ठीक है? लोगर क्लासेज में तो यह आपका क्या माल लो, कि माल लो मेरा फिलमेंटर सेलगी है फिलमेंटर सेलगी जो यहाई यह कैसे दूटे में वहीं थे यह मतिया। इंप सुटए यह कि आधीक है वे यह यह मतिया क्या है, विजस्वार सेलगी, फिलमेंटर सेलगी, प्रों मनेव AP तो रगोर सेलो क क्या होगा? कि बनाओ जिए आधीक है, रगोजर में मालों के तीन हिस्सों में बढ़ें ये हिस्सा अलग ये हिस्सा अलग अब ये तीनों के तीनों हिस्से जो हैं ये क्या करेंगे ये अलग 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 डिवाइड हो जाएंगे और फिर यह तीनों अलग अलग ग्रोव होंगे और आगे-ागे करते रहेंगे जैसे एक वो आजकल मुल्टी लेवल मार्केटिंग चल रही है ना MLM तो बंद हो गया वैसे बट उसमें क्या होता है अपने साथ तीन लोगों को जोड़ो और उनसे को कि आगे तीन लोगों से रिकवरी करवाए चलता है ना सा तो यह कैमालों का हैड है ठीक है तो हैड वाला जो MLM का हैड है उसने का किया आगे तीन बंदे जोड़े तीन बंदन और आगे तीन बंदन जोड़े और आगे तीन बंदन जोड़ते के तो MLM का स्कैम जो है Fragmentation फिलमेंटर सेल की ने एक्सपोज कर दिया यह तो कि Fragmentation की बाद Next is True Regeneration अब यह जो True Regeneration होता है यह True Regeneration का क्या मतलब है देखो आपने 10th क्लास में बढ़ा होगा प्लेनेरिया के बारे में प्लेनेरिया क्या है आपका True Regeneration शो करता है True Regeneration मतलब मेरा प्लेनेरिया को मैं काटूँगा न जिस साइड बे उसका हेड होगा जिस साइड बे उसका टेल होगी वो अपने नीचे वाले पोर्शन से भी उपर एक प्लेनेरिया ग्रो कर लेगा और वो अपने सर वाले पोर्शन से भी नीचे एक पूरा प्लेनेरिया ग्रो कर लेगा पूरा पूरा ग्रो कर लेगा हो यानि कि मा कट जैसे मर्जी लगा हूँ मेरी मर्जी ठीक है इसमें से question आना ही आना है कि सर्फ क्या बोला जा रहा है यहां पर ग्रोथ एंड रिप्रडॉक्शन आर मुच्युली इंक्लिजिव इवेंट्स साथ हक में होते हैं ऐसा गब हो गया देखो पहले तो एक सेंब यह पूरा नोट कर लो जल्दी से इसको पॉस करके screenshot मारो फिर मैं आगे करता हूं कर लिया ठेक है तो मैं इतने portion को रब करता हूं क्योंकि मुझे जरूरत है इस जगा की इतनी से जगा से जरूरत है और देखो मैंने आपको क्या बताया था ग्रोथ का क्या मतलब होता है ग्रोथ का मतलब होता है आधर इंक्रीज इन नंबर या तो इंक्रीज इन मास या तो कोई चीज इंक्रीज इन नंबर होगी या तो किसी चीज का मास इंक्रीज होगा तो मुझे खुछ चोच के बताना अमीबा है 1 डिवाइड किया 2 में ठीक है? एक अमीबा था 2 में यहाँ पर केस में पहले कितना number of अमीबा है 1 यहाँ पर कितने अमीबा है 2 क्या यह increasing number हुआ? Yes, हुआ क्योंकि पहले एक अमीबा था एक से दो बने तो increase in number तो उनको देखने को मिल गया second चीज, increase in mass देखने को मिला नहीं, mass नहीं देखने को मिल गया हाना जी, increase in number देखो, मिल गया but ये तो terry growth के बाद मेलो, हम कह सकते के growth तो यहाँ पर हो रही है बटे growth कैसे हो रही है ये growth आपकी reproduction करके हो रही है ये growth आपकी कैसे हो रही है, reproduction करके हो रही है अब reproduction की वज़े से growth हुई या growth की वज़े से reproduction हुई वो एक अच्छे गुमार का मिमेना है, ऐसे बाला तो ये बहुत ही नहीं कैसे है एक वो case है जहां पर आपकी growth और आपकी reproduction दोनों same time पर चल रही है simultaneously चल रही है तो हम क्या बोलते है NCIT की यह line है कि in unicellular organism amoeba है भई, unicellular है amoeba जानि कि unicellular organism के case में आपका growth and reproduction they are mutually inclusive events यह mutually inclusive events होंगे यानि कि जैसे ही मेरा reproduction हुआ साथ ही मैं क्या हुआ reproduction के साथ साथ simultaneously मेरा क्या चल रहा है growth ही तो चल रहा है तो reproduction phase चली उसी साथ मेरा growth phase चल रहा है यानि कि यह दोनों events simultaneous है towards each other यह दोनों events simultaneously चलते है यह ncrt का एक बहुत ही important portion था next हम क्या करेंगे इसके बाद आगे पूर्शिक को continue करेंगे फटा फट से इसको note कर लो पोछेंगे प्व वटा है